जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी daily current affairs की क्लास पर। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं 4 August 2023 के इंपॉर्टेंट daily current affairs को। तो फ्रेंड्स बिना समय गवाए आइए देखते हैं आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने उन्मेष और उत्कर्ष उत्सव का उद्घाटन कहां पर किया है? Where has President Draupadi Murmu inaugurated the Unmesh and Utkarsh festival? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा भोपाल। इसका सही उत्तर क्या होगा? भोपाल। तो भोपाल पर उन्मेष और उत्कर्ष उत्सव का उद्घाटन किया गया है। कहां पर किया गया है? भोपाल में इसका इनॉग्रेशन किया गया है। दोस्तों भारत की यहां पर आप प्रेसिडेंट देख पा रहे हैं, ये भारत के 15 नंबर की प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू जी। इन्होंने मध्य प्रदेश के कैपिटल भोपाल में उन्मेष और उत्कर्ष का उद्घाटन किया है। अब आपके दिमाग में सवाल उठ रहा होगा, ये उन्मेष अलग शब्द क्यों दिया गया, उत्कर्ष अलग शब्द क्यों दिया गया? तो देखिए उन्मेष जो है यह एक इंटरनेशनल लिटरेचर फेस्टिवल है, इसे हम बोलते हैं अंतरराष्ट्रीय साहित्य महोत्सव। और यहां पर लिखा है उत्कर्ष, तो उत्कर्ष का मतलब है लोक और जनजाति प्रदर्शन कला महोत्सव, यानी folk and tribal performing arts festival है। तो ये दोनों फेस्टिवल्स आपको याद रखने हैं। ये दोनों का उद्घाटन अभी भारत की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा किया गया है। देखिए उन्मेष की अगर हम बात करें तो एशिया का सबसे बड़ा लिटरेचर, सबसे बड़ा बिगेस्ट लिटरेचर फेस्टिवल है, जिसका आयोजन 3 अगस्त से स्टार्ट हुआ है और ये 6 अगस्त तक आयोजित किया जाएगा। पिछला संस्करण इसका पिछले वर्ष ही स्टार्ट हुआ था। पहला जो संस्करण है 2022 में शिमला में आयोजित किया गया था। शिमला में इसका आयोजन किया गया था 2022 में, पहला इसका एडिशन किया गया था। यहां पर आपको 75 से अधिक कार्यक्रमों में लगभग 100 भाषाओं के 575 से अधिक लेखक यहां पर देखने को मिलेंगे, जो केवल भारत देश से ही नहीं दुनिया के अनेक देशों से भारत में इस फेस्टिवल में, इस लिटरेचर फेस्टिवल में शामिल हो रहे हैं। उत्कर्ष उत्सव की बात करें तो देश के जितने भी राज्य हैं, जितने भी केंद्र शासित प्रदेश हैं, वहां के कलाकार यहां पर पार्टिसिपेट करेंगे, अपनी परफॉर्मेंस दिखाएंगे, लोक जनजाति प्रदर्शन कलाओं का प्रदर्शन किया जाएगा यहां पर उत्कर्ष फेस्टिवल में, जो कि भोपाल में आयोजित किया जा रहा है। दोस्तों यहां पर हम बात करेंगे 2023 के इंपॉर्टेंट फेस्टिवल जो मनाए गए हैं। तो एक बार कॉपी पेन लेकर के जरूर बैठिएगा। जो पॉइंट्स मैं बता चुका हूं, आपको लगता है कि सर ने पहले भी बताया था तो मैं रिवीजन कराता रहता हूं, उस पॉइंट को मत लिखिएगा। लेकिन अगर आपको नया पॉइंट मिलता है तो आप उसे जरूर नोट कीजिएगा। इससे क्या होगा, ये जो लिखने की आदत है ना, आपकी इतिहास लिखने की आदत हो जाएगी। मतलब आप ऐसी जगह पहुंच जाओगे जहां पर आप जो है बहुत ऊपर पहुंच जाओगे। मेरी बात समझो आप, ये क्या होता है, लिखने की आदत इंसान को लेखक बना देती है, आईएएस बना देती है और देश का नेता भी बना देती है और सबसे बढ़िया बात, एक बेहतर इंसान बनाती है। महोत्सव की हम बात कर लेते हैं तो अर्बन क्लाइमेट फिल्म महोत्सव ये कोलकाता में आयोजित किया गया। लेवेंडर फेस्टिवल जम्मू कश्मीर में आयोजित होता है। खजुराहो नृत्य महोत्सव हर साल मध्य प्रदेश में आयोजित किया जाता है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। ताज महोत्सव यूपी के आगरा में, उत्तर प्रदेश के आगरा में आयोजित किया जाता है। कहां पर? उत्तर प्रदेश के आगरा में इसका आयोजन किया जाता है। समझ गए आप? ओके, तो यहां तक आपको पूरी बातें समझ में आ गई हैं। ओके दोस्तों, यहां पर अंतरराष्ट्रीय पतंग महोत्सव की बात करते हैं तो अहमदाबाद में पतंग महोत्सव का आयोजन किया जाए जो कि गुजरात में। 26वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव कर्नाटक राज्य में, चेरचेरा फेस्टिवल छत्तीसगढ़ राज्य में। ठीक है दोस्तों, यहां पर हम बात कर रहे हैं 4 अगस्त 2023 के इंपॉर्टेंट daily current affairs के क्लास के बारे में और मैं हूं आप सभी का Raja Gupta, जो लगातार आपको current affairs पढ़ा रहा हूं और मुझे 609 दिन हो गए लगातार आपको current affairs पढ़ाते हुए। भारत के हर एग्जाम्स के current affairs को मैं कवर करता हूं प्रतिदिन सुबह 6 बजे लाइव आकर के। ठीक है, और दोस्तों यहां पर आपको डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मिलता है हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में, daily current affairs का टेस्ट मिलता है, ट्रिक्स मिलता है और बहुत कुछ जो मैं आपको डेली बताता हूं। जो नए छात्र हैं उनको मैं इंट्रोड्यूस करता हूं कि आपको यहां पर मिलने क्या वाला है। अब प्यारे दोस्तों, जो Raja Gupta current affairs Telegram channel है, आपको यहां पर ये चैनल ज्वाइन करना है, यही यही चैनल ज्वाइन करना, और भी चैनल ज्वाइन नहीं करना। बहुत सारे लोगों ने फेक अकाउंट्स बनाए हैं, आपको उसे ज्वाइन नहीं करना है। आप इसे ज्वाइन करने के बाद आपको रेगुलरली हर क्लास की मेरी फ्री पीडीएफ मिल रही है। ओके, चलिए दोस्तों, यहां पर रात को 8 बजे आपका current affairs का टेस्ट भी होता है, तो टेस्ट भी देने आपको आना है। अगला प्रश्न आइए देखते हैं, अमृत वृक्ष आंदोलन ऐप किस राज्य में लॉन्च किया गया? Amrit Vriksh Andolan app has been launched in which state? तो असम, त्रिपुरा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। इसका सही उत्तर क्या होगा? तो प्यारे दोस्तों, इसका सही उत्तर होगा असम राज्य। असम राज्य में दोस्तों अमृत वृक्ष आंदोलन ऐप को लॉन्च किया गया है। कहां पर? असम राज्य में। दोस्तों यहां पर आप इमेज में देख पा रहे हैं असम के चीफ मिनिस्टर हैं हिमंत बिस्वा शर्मा, जिन्होंने अमृत वृक्ष आंदोलन वेब पोर्टल और मोबाइल एप्लीकेशन को शुरू किया है। दोस्तों इसका लक्ष्य है, इसका ऑब्जेक्टिव है 17 सितंबर को ये बहुत बड़ा कैंपेन लॉन्च कर रहे हैं जिसमें पूरे राज्य में ये एक करोड़ पौधे लगाएंगे। तो इस एप्लीकेशन के माध्यम से लोगों को जागरूक कर रहे हैं। तो ये वेब पोर्टल लॉन्च किया गया है जिसमें एक करोड़ पौधे लगाने का संकल्प लिया गया है, लक्ष्य रखा गया है। इसका मकसद है राज्य की जो अर्थव्यवस्था है उसको और बड़ा करना, हरित अर्थव्यवस्था जो उसकी ग्रीन इकोनॉमी है उसको बढ़ाना, ठीक है। इसमें राज्य भर की बहुत सारी सेल्फ हेल्प ग्रुप की महिलाएं शामिल होंगी, स्वयं सहायता समूह की महिलाएं शामिल होंगी, जो 40 लाख सदस्य पौधे यहां पर लगाएंगे। तो यहां पर अब मैं आपको और भी योजनाएं बताने वाला हूं जो कि परीक्षा संजीवनी में मैंने शामिल किया है। तो देखिए, पहली स्कीम है मुख्यमंत्री एकल महिला स्वरोजगार योजना। तो ये आपको पता है उत्तराखंड राज्य में स्टार्ट की गई है और नाम से स्पष्ट है किसके लिए है। नंदन कानन योजना राजस्थान में स्टार्ट की गई है। दोस्तों, इस योजना के तहत जितनी भी देवभूमि है, जितनी भी मंदिर तीर्थ स्थल है, वहां की मिट्टी को बचाना, वहां की मिट्टी का मिट्टी को कंजर्व करना है। अरुणोदय 2.0 योजना असम राज्य में स्टार्ट की गई है, महिलाओं के लिए स्टार्ट की गई है। इसमें हर महीने उनको 1250 रुपए प्रदान किए जाएंगे अरुणोदय 2.0 योजना के तहत। स्टाइपेंड योजना कनिष्ठ वकीलों के लिए स्टार्ट की गई है। केरल राज्य में कनिष्ठ वकीलों को, जो जूनियर वकील हैं, उनको यहां पर स्टाइपेंड दिया जाएगा, ठीक है। और यहां पर नेक्स्ट, यहां पर देखिए मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना उड़ीसा राज्य में स्टार्ट किया गया है। हर घर गंगा जल आपूर्ति योजना बिहार राज्य में गंगा नदी का जो जल है घरों तक पहुंचाया जाएगा। वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट्स योजना, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना, ये उत्तर प्रदेश राज्य में स्टार्ट किया गया है, ठीक है, याद रहेगा आपको। ओके ओके, अंडा और दूध योजना केरल राज्य में, नारी को नमन योजना स्टार्ट किया गया हिमाचल प्रदेश राज्य में। पुधुमाई पेन योजना, इसमें क्या होगा कि जो छठवीं से लेकर बारहवीं तक के बच्चे हैं जो निर्धन है उनको यहां पर सहायता स्कॉलरशिप प्रदान की जाएगी। अर्न विद लर्न योजना त्रिपुरा राज्य में स्टार्ट किया गया है, ठीक है, ओके ओके। दोस्तों अगला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर यह रहा, आदि पेरुक्कू उत्सव किस राज्य में मनाया गया है? Adi Perukku festival is celebrated in which state? तो दोस्तों आदि पेरुक्कू फेस्टिवल ये तमिलनाडु राज्य में, कहां पर? तमिलनाडु राज्य में यह फेस्टिवल मनाया गया। आदि पेरुक्कू फेस्टिवल तमिलनाडु राज्य में आपको याद रखना है, मनाया गया है। दोस्तों ये जो फेस्टिवल है ये तमिल समुदाय के द्वारा शुरू किया गया है और तमिलनाडु राज्य में मनाया जाता है। आदि पेरुक्कू को एक और नाम से जाना जाता है, इसे बोला जाता है पाथीनेट्टम पेरुक्कू। क्या बोला जाता है? पाथीनेट्टम पेरुक्कू बोला जाता है।
दोस्तों अब सवाल उठता है कि ये किस प्रकार का फेस्टिवल है, आखिर इस फेस्टिवल का उद्देश्य क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर जो तमिलनाडु के तमिल वासी हैं वो मानसून के प्रति अपना आभार प्रकट करते हैं, वो सेलिब्रेट करते हैं, वो ग्रेटिट्यूड प्रदर्शित करते हैं कि मानसून की वजह से हमारी फसल अच्छी हुई। तो मानसून का सम्मान करना इस फेस्टिवल का उद्देश्य है। इस दिन क्या होता है कि अम्मन देवताओं के रूप में प्रकृति माँ की पूजा की जाती है। तो आपको यह भी पता चल गया कि आखिर इस फेस्टिवल का उद्देश्य क्या है, क्यों मनाते हैं फेस्टिवल। दोस्तों तमिलनाडु के कुछ इंपॉर्टेंट त्योहार हैं, आइए जानते हैं। तो पोंगल के बारे में तो आप सभी जानते हैं। बैल की लड़ाई होती है जिसे हम बोलते हैं जलीकट्टू, तो ये भी तमिलनाडु में होता है। नेक्स्ट है कार्तिगई दीपम फेस्टिवल। नेक्स्ट यहां पर देखिए वृष पिरपु या पुथुंडू बोलते हैं, तमिल नववर्ष बोलते हैं, मनाया जाता है। थीपुसुम। नेक्स्ट है महामहम महोत्सव, थिरुवियारू महोत्सव और चित्राथी महोत्सव। ये तमिलनाडु राज्य के इंपॉर्टेंट फेस्टिवल हैं। इसे मैंने पूरा आपके लिए कंबाइन कर दिया है। कोई भी फेस्टिवल आपसे पूछा जाएगा तो आपके दिमाग में सवाल नहीं होगा क्योंकि उत्तर आपको मिल चुका है। दोस्तों यहाँ पे भारत के कुछ अन्य त्योहार को भी एक बार रिवाइज करते हैं। जो सरहुल त्योहार होता है झारखंड राज्य में मनाया जाता है। खंडोबा महोत्सव और गुड़ी पड़वा बहुत फेमस फेस्टिवल है, कई बार मैंने आपको पढ़ाया है, महाराष्ट्र राज्य में सेलिब्रेट किया जाता है। ट्यूलिप फ्लावर फेस्टिवल है, बहुत बड़ा फेस्टिवल है। लेवेंडर महोत्सव जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है। वंचूबा पर्व और बिहू पर्व ये असम राज्य में मनाया जाता है। तो आपको ये बात याद रहेगा। चलिए सभी दोस्तों को शेयर भी कर दीजिए कि मैं लाइव हूं ताकि वो भी इस क्लास को अटेंड कर सके। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। सरकार ने विदेशी नागरिकों के लिए किस प्रकार की वीजा की नई श्रेणी की शुरुआत की है? Which type of new visa category has been introduced by government for foreign nationals? जो जो विदेशी नागरिक है उनके लिए किस प्रकार का यहां पर वीजा स्टार्ट किया गया है? तो विदेशी नागरिकों के लिए आयुष वीजा स्टार्ट किया गया है। क्या नाम है इसका? आयुष वीजा। तो आपके दिमाग में सवाल उठ रहा है सर ये आयुष वीजा क्या है? तो आयुष वीजा मैं आपको समझा देता हूं। तो यहां पर देखिए आयुष मंत्रालय आपको तो पता है कि भारत में वो स्वास्थ्य के प्रति काम करता है। भारत में जो आयुष मंत्रालय है, आयुष मिनिस्ट्री है, इसके लिए काम करता है। ठीक है, एक सेकेंड।
ओके, तो भारत में जो आयुष मंत्रालय है, आयुष मंत्रालय जो काम करता है वो चिकित्सा क्षेत्र के लिए काम करता है, वो भारत में मेडिकल फील्ड में काम करता है। तो जो भी इलाज के लिए आना चाहते हैं विदेशी नागरिक भारत में, अब देखिए बहुत सारे जो हमारे पड़ोसी देश हैं भारत की चिकित्सा प्रणाली को एंजॉय करते हैं क्योंकि आ, कहीं ना कहीं हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उनसे बहुत अच्छा है। तो विदेशी नागरिकों के लिए जो इलाज कराने के लिए आ रहे हैं वो सभी फॉरेन्स, उनके लिए आयुष वीजा की एक नई कैटेगरी का निर्माण किया गया है। अगर किसी को विदेश से आना है और भारत में इलाज कराना है और स्पेशली केवल उसको ट्रीटमेंट कराना है तो वो आयुष वीजा उसको मिलेगा। ये एक नई कैटेगरी को भारत में शामिल किया गया, समझ गए आप। अब दोस्तों यहां पर मैं आपको इंटरनेशनल Current Affairs और नेशनल Current Affairs कवर करा रहा हूं जो भारत देश में हाल ही में स्टार्ट किए गए हैं। तो हाल ही में केंद्र सरकार ने एक नई अभी यहां पर अभियान स्टार्ट किया, मेरी मेरी माटी मेरा देश अभियान। तो मैंने आपको बताया था कि भारत के विभिन्न कोनों से, भारत के विभिन्न हिस्से से मिट्टी लाई जाएगी और जो वहां पर राजपथ पर जो कर्तव्य, राजपथ नहीं अब वो कर्तव्य पथ है, वहां की गार्डन पर उस मिट्टियों को क्या किया जाएगा, वहां पर रखा जाएगा, डाला जाएगा। तो वो गार्डन पर इस मिट्टियों का इस्तेमाल किया जाएगा। ये है मेरी माटी मेरा देश अभियान। तो हमारे जितने भी बलिदान दिए हैं लोग हैं, जितने भी शहीद हमारे जवान थे, उनके सम्मान पर मेरी माटी मेरा देश अभियान शुरू किया गया है। बुनियादी साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए उल्लास मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है, ठीक है, ओके दोस्तों नेक्स्ट है, पीएम मोदी जी ने किसानों के लिए अभी यूरिया गोल्ड लॉन्च किया है। राज्यसभा की अध्यक्षता करने वाली नागालैंड की जो पहली महिला सांसद है, इनका नाम है फांग ना फांग नोन कोन्याक। तो ये भी हमने रिवाइज कर लिया नेशनल Current Affairs को भी। अब आइए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में डूरंड कप का 132वां एडिशन कहां पर शुरू हुआ है? तो डूरंड कप आप सभी को पता है, कई बार हमने पढ़ा है कि डूरंड कप का संबंध फुटबॉल से है। तो डूरंड कप का 132वां संस्करण ये कोलकाता में, कहां पर? कोलकाता में शुरू हो गया है। कहां पर? कोलकाता में। देखिए वेस्ट बंगाल जो है, यहां पर जो बहुत पॉपुलर स्पोर्ट्स है ना, फुटबॉल बहुत पॉपुलर है। वहां पर क्रिकेट आपको दिखेगा, बट जो पॉपुलैरिटी आपको वेस्ट बंगाल में फुटबॉल को लेकर देखने को मिलेगी वो एकदम अल्टीमेट है वहां पर। तो डूरंड कप जो है ये 3 अगस्त से 3 सितंबर तक कोलकाता में आयोजित किया जाएगा। ये स्टार्ट हो गया है। 24 टीम इसमें भाग लेंगी। जो भी इसके आने वाले अपडेट्स होंगे मैं आपको सारे अपडेट्स बताने वाला हूं, तो उसके लिए आपको तो चिंता करना ही नहीं है, सारा कुछ मैं लिंक करके आपको पढ़ाता रहता हूं।
अब दोस्तों डूरंड कप की बात आई है तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि डूरंड कप जो है पहली बार कब आयोजित किया गया था, तो 1888 में हिमाचल प्रदेश में डगशाई में इसका आयोजन किया गया था और बांग्लादेश और नेपाल की दो टीम इसमें शामिल थी। और इसका नाम जो था किनके नाम पर रखा गया, यहां पर इमेज में आप देख पा रहे हैं सर मोर्टिमर डूरंड। तो मोर्टिमर डूरंड के नाम पर इसका नाम रखा गया था। मोहन बागान और ईस्ट बंगाल डूरंड कप के इतिहास में सबसे सफल टीम है जिन्होंने 16 बार डूरंड कप को अपने नाम किया है। दोस्तों फुटबॉल से रिलेटेड बहुत सारे और भी कप्स होते हैं, फीफा तो आप सभी जानते हैं बहुत कॉमन है, लेकिन रोवर्स कप आपको याद रखना है, संतोष ट्रॉफी एग्जाम में पूछा गया है, सुब्रोतो कप, आशुतोष कप और मार्डेका कप, ये सब फुटबॉल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट कप हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं कि इसका संबंध किस खेल से है। दोस्तों आज की ल्यूसेंट नॉलेज फैक्ट्री में कुछ इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स पढ़ते हैं, एग्जाम में आपको ये बार-बार देखने को मिले हैं, तो आइए देखते हैं। पहला है एचटीटीपी, तो एचटीटीपी जो है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल है। नेक्स्ट है यूआरएल, तो आपने कई बार जब भी सर्च किया होगा तो यूआरएल आपसे बोलता है, कई बार आपसे लोगों ने पूछा होगा कि इसका यूआरएल क्या है, इसे बोलते हैं uniform resource locator. GPRS, GPRS तो आप इस्तेमाल करते हैं, क्या आपको उसका फुल फॉर्म पता है? तो इसका फुल फॉर्म है जनरल पैकेट रेडियो सर्विस, ठीक है। नेक्स्ट है बीसीडी, तो बीसीडी का फुल फॉर्म है बाइनरी कोडेड डेसिमल। नेक्स्ट है बीपीएस, तो ये है बिट्स पर सेकेंड। नेक्स्ट है डीडीएस, डीडीएस का फुल फॉर्म होता है डिजिटल डाटा स्टोरेज। नेक्स्ट है ईईप्रोम, तो ये है electrical erasable programmable read only memory, ठीक है, रोम का एक फॉर्मेट है। नेक्स्ट है फैक्स, अब तो फैक्स का इस्तेमाल नहीं होता है। Far away xerox facsimile, GUI graphical user interface, आप लोग कई बार जेपीजी फाइल ट्रांसफर करते जो इमेजेस होती हैं तो इसका फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है, जितनी भी इमेजेस होती है उसका फॉर्मेट जेपीईजी होता है, तो ज्वाइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप इसका फुल फॉर्म है। नेक्स्ट है एमआईसीआर, तो एमआईसीआर का फुल फॉर्म होता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। चलिए आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में यूएनएफपीए और किस राज्य सरकार ने मिलकर के जस्ट आस्क इस नाम का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित चैटबॉट लॉन्च किया है? तो UNFPA and which state government together launched an AI powered chatbot named Just Ask. तो देखिए मध्य प्रदेश सरकार ने अभी मध्य प्रदेश सरकार और यूएनएफपीए दोनों ने मिलकर के जस्ट आस्क नाम का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉट लॉन्च किया है, ठीक है। ये तो बात आपको समझ में आ गई। अब सवाल ये उठता है कि ये चैटबॉट क्या मदद करेगा, ठीक है। तो यहां पर जो आजकल के यूथ हैं जिन्हें सेक्स एजुकेशन नहीं पता, जिन्हें यौन और प्रजनन स्वास्थ्य और अधिकारों के बारे में सटीक जानकारी नहीं है, तो इस चैटबॉट की मदद से वो जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि युवा जिनको सेक्स एजुकेशन नहीं पता वो गलत दिशा में चले जाते हैं और बहुत सारी बातें हैं जिसमें आप ये सारे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। ऐसा क्वेश्चन जो अपने लोगों से डिस्कस नहीं किया जा सकता। तो किशोरों और युवाओं के लिए सामाजिक मुद्दे और यौन और प्रजनन स्वास्थ्य और अधिकारों से संबंधित सटीक जानकारी इस चैटबॉट की मदद से आपको मिलेगी। ये चैटबॉट को मध्य प्रदेश के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं प्रभुराम चौधरी और यूएनएफपीए के भारत के प्रतिनिधि एंड्रिया एम वोजनोर, इनकी उपस्थिति में इसे लॉन्च किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष के बारे में जानते हैं। 1969 में इसका गठन किया गया था। संयुक्त राष्ट्र महासभा का एक निकाय है, इसका एक, एक बॉडी है, ठीक है। इसका काम होता है यौन और प्रजनन स्वास्थ्य मामलों को लेकर के जानकारी प्रदान करना, ताकि पॉपुलेशन को भी कंट्रोल किया सके और लोगों को पता चल सके कि किस प्रकार से जीवन शैली उनकी होनी चाहिए, किस प्रकार से जीवन जीना है। दोस्तों बात मैंने मध्य प्रदेश की की है, तो मध्य प्रदेश से संबंधित Current Affairs को आइए डिस्कस करते हैं। तो मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना एमपी में बहुत ज्यादा फेमस है और इस योजना में पहली बार जो मध्य प्रदेश सरकार ने बुजुर्गों को हवाई यात्रा प्रदान की, ठीक है। तो हवाई यात्रा के माध्यम से तीर्थ दर्शन कराने वाला मध्य प्रदेश राज्य है। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना मध्य प्रदेश में जुलाई महीने में स्टार्ट हुई है, जिसमें डिप्लोमा कर चुके और ग्रेजुएटेड लोग हैं, ट्वेल्थ पास हैं, उनको पैसे भी मिलेंगे और वो का, वो काम भी सीखेंगे। लाडली बहना योजना एमपी सरकार में स्टार्ट की है, अभी एक हजार रुपये प्रति माह दिया जा रहा है, लेकिन अभी घोषित होने वाला शायद तीन हजार रुपये प्रति माह भी बढ़ने वाला है। एमपी का तिरपनवा नंबर का जिला बना है मऊगंज और 54 नंबर का जिला भी बनने वाला है। रीवा का सुंदरजा आम को हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, राज जोशुआ थॉमस को किस देश की संसद में मनोनीत किया गया है, नॉमिनेट किया गया है? Raj Joshua Thomas has been nominated to the parliament of which country? तो देखिए राज जोशुआ थॉमस को सिंगापुर में, इसका सही उत्तर क्या होगा? सिंगापुर में। ये भारतीय मूल के हैं, इस वजह से हमने इस क्वेश्चन को पिक किया है। तो सिंगापुर की संसद में इन्हें नॉमिनेट किया गया है, इन्हें मनोनीत किया है, ठीक है। तो दोस्तों भारतीय मूल के तीन ऐसे दिग्गज हैं, सिंगापुर की संसद के लिए इन्हें नॉमिनेट किया गया है और इन्होंने अब शपथ भी ले ली है। एक एक करके मैं आपको नाम बताता हूं। तो पहला नाम आता है नील पारेख निमिल रजनीकांत। तो नील पारेख निमिल रजनीकांत सिंगापुर इंडियन बैंक को chambers of commerce industry के अध्यक्ष हैं और सिंगापुर बिजनेस फेडरेशन के परिषद सदस्य मेंबर हैं। ये पहले नील पारेख निमिल रजनीकांत। दूसरे हैं चंद्रदास उषा रानी, ये प्लूरल आर्ट मैगजीन के सह संस्थापक हैं और नानियांग बिजनेस स्कूल में पाठ्यक्रम में कोऑर्डिनेटर का काम कर रहे हैं। राज जोशुआ थॉमस भारतीय मूल के वकील हैं जो कि संसद में सिंगापुर में पहुंचे हैं। हर जगह भारतीयों का राज है भाई, आप देखो भारत में राज नहीं है पर दूसरी जगह राज है। सिंगापुर की बात कर लेते हैं तो देखो आप, आप थोड़ा इंडिया के साउथ ईस्ट में जाओगे तो इंडोनेशिया का मैप तो आपको मैंने कई बार दिखाया है, वर्ल्ड मैप यहाँ पर मिस हो गया तो मैं आपको उसके लिए सॉरी, पर मैं आपको लोकेशन पे ले जा रहा हूं इंडिया के रिस्पेक्ट में। तो इंडोनेशिया तो आपको याद होगा, इंडोनेशिया के ऊपर ये जो कंट्री है ये सिंगापुर है, उसके जस्ट ऊपर मलेशिया है, ठीक है। तो आपको इतना दिमाग में पिक्चर फिक्स होना चाहिए। इसकी कैपिटल जो है यहां पर सिंगापुर ही है। हलीमा याकूब यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। मेरे कई दोस्त सिंगापुर में रहते हैं। प्रेसिडेंट है ली सिन लूंग। तो हो सकता है कभी भविष्य में अगर बना माहौल तो वहीं से सिंगापुर से क्लास लेंगे आप लोगों के लिए, ठीक है। सिंगापुर डॉलर यहाँ की करेंसी है। चलिए अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर ये रहा। ओबीसी के उपवर्गीकरण की जांच के लिए गठित रोहिणी आयोग ने किसको अपनी रिपोर्ट सौंपी है? To whom has Rohini Commission constituted to examine the sub categorization of OBC submitted its report? तो दोस्तों कोई भी अगर प्रमुख रिपोर्ट होती है वो पहले ही प्रेसिडेंट को सौंपी जाती है। तो ओबीसी की और भी कैटेगरीज यहां पर बनाई जा रही हैं और उसकी जांच के लिए रोहिणी आयोग का गठन किया गया था और उसने अपनी यहां पर सुझाव दिए हैं। तो प्रेसिडेंट को इन्होंने अपनी रिपोर्ट पेश की है जिसकी अध्यक्षता न्यायमूर्ति जी रोहिणी ने की है। रिपोर्ट सौंपने के लिए आयोग के जो कार्यकाल है बहुत लंबा समय लिया, छह साल तक का इनका वक्त था और इनके कार्यकाल को बार-बार बढ़ाया गया और चौदह बार इनके कार्यकाल को बढ़ाया गया ताकि वो सजेशन ठीक तरीके से दिख सके। तो रिपोर्ट के कुछ बातें हैं। रिपोर्ट में बताया गया कि ओबीसी की तीन से चार कैटेगरीज बनाने की सिफारिश की गई है और यहां पर केवल अड़तालीस ऐसी जाति हैं जिनको आरक्षण का पचास परसेंट लाभ मिला है। बहुत सारी हजारों जातियां हैं जिनको एक बार भी आरक्षण का लाभ भी नहीं मिला। तो इसमें कहा गया है कि उनको भी शामिल किया जाए, उनको भी शामिल करने की जरूरत है। अभी फिलहाल बात करें तो नौकरी और शिक्षा में सत्ताईस परसेंट का आरक्षण ओबीसी को मिलता है। आगे भगवान जाने क्या होगा। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की बात करें तो इसका फुल फॉर्म है national commission for backward class. यह एक now constitutional body है। हमने इसको संवैधानिक दर्जा दे दिया था 2018 में संविधान संशोधन करके। 102 नंबर का हमने संविधान संशोधन किया और हमने इसको कॉन्स्टिट्यूशनल का दर्जा दे दिया है। इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं हंसराज गंगाराम अहिर। हंसराज गंगाराम अहिर इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं।
अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर ये रहा, हाल ही में किस राज्य के उप मुख्यमंत्री चौना मीन ने राज्य का पहला गैस इंसुलेटेड सब स्टेशन का उद्घाटन किया है? तो किस राज्य के उप मुख्यमंत्री चौना मीन है? तो यहां पर देखिए ये अरुणाचल प्रदेश राज्य के चौना मीन है। कहां पर है? अरुणाचल प्रदेश राज्य के चौना मीन है, जो गैस इंसुलेटेड सब स्टेशन का इन्होंने उद्घाटन किया है। ठीक है, तो दोस्तों इस गैस इंसुलेटेड का क्या मतलब है मैं आपको समझाता हूं। तो यहां पर अरुणाचल प्रदेश में एक जिला है जिसको बोलते हैं पापुम पारे जिले। पापुम पारे जिले के निर्जुली में इसका इनॉग्रेशन किया गया है। तो गैस इंसुलेटेड सब स्टेशन होता क्या है? यहां पर ब्रेकर बनाए जाते हैं, स्विच बनाए जाते हैं जो गैस में इस्तेमाल किए जाते हैं ताकि सिक्योरिटी बनी रहे। तो ये यहाँ पर गैस के ब्रेकर्स और स्विच बनाए जाते हैं, जो संचालन उपकरण है जो गैस से घिरे होते हैं उस वो बनाए जाते हैं, ये इसका उद्देश्य है। ठीक है, और गैस इंसुलेटेड सब स्टेशन में जो प्रमुख गैस इस्तेमाल की जाती है एसएफसी है, सल्फर हेक्साफ्लोराइड है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश से रिलेटेड Current Affairs की हम यहाँ पर बात करते हैं। तो इमेज में आप देख पा रहे हैं यह है अरुणाचल प्रदेश की पहली महिला आईपीएस अधिकारी तेंजिन यांग की। इसके अलावा चाचिन चराई महोत्सव अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। कहां पर? अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। आज का आखिरी क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर ये रहा, how prime minister decide, इस पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book how prime minister decide? तो दोस्तों इसके लेखक है नीरजा चौधरी। क्या नाम है इनका? नीरजा चौधरी नाम है, जिन्होंने how prime minister decide पुस्तक को लिखा है। तो यहाँ पर किस प्रकार से प्राइम मिनिस्टर अपने डिसीजन लेते हैं ऐसा इस बुक में बताया गया है। एक प्राइम मिनिस्टर की जर्नी बताई गई है, नीरजा चौधरी ने इस बुक के में ये सारी बातें बताई हैं। ठीक है, अभी मैंने कल आपको बताया था एज द व्हील टर्न्स, इसके लेखक रणजीत प्रताप हैं। इसके अलावा विजय दाड्रा रिंग साइड इन्होंने लिखा है। दोस्तों अन्य पुस्तक है Rupa Pai the Yoga Sutra for children, the golden years, इस ये रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखा गया। किसके द्वारा? रस्किन बॉन्ड के द्वारा। स्मोक एंड एसेज लिखा गया अमिताभ घोष के द्वारा। शांतनु गुप्ता ने लिखी अजय टू योगी आदित्यनाथ। ठीक है, ओके दोस्तों ट्रिपल आर सेशन पर पहुंच गए हैं। देखते हैं सबसे पहले कौन उत्तर देता है। राज सोदिया, प्रियंका मन, सुनीर कप्पी और एल के रॉय, विकेश दास, अविश, सभी जितने भी हमारे दोस्त जुड़े हुए हैं, आइए देखते हैं कौन सबसे तेज उत्तर देता है। ट्रिपल आर सेशन 2021-22 के Current Affairs, 23 के Current Affairs यहाँ पे हम रिवाइज करते हैं। एनसे यंग थाईलैंड ओपन बैडमिंटन का इन्होंने खिताब जीता, किस देश की हैं? तो देखिए दक्षिण कोरिया की हैं, साउथ कोरिया की हैं।
भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक हाल ही में कौन बने हैं? तो नए डायरेक्टर जनरल बने हैं, इनका नाम है जनार्दन प्रसाद। ठीक है, आयुष्मान विश्व संरक्षण कांग्रेस 2025 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो इसका आयोजन यूएई में किया जाएगा। कहां पर? यूएई में किया जाएगा। सबांग बंदरगाह पर भारत और कौन सा देश मिलकर के काम करेंगे? तो सबांग बंदरगाह को भारत और इंडोनेशिया मिलकर के बना रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री पर्यटन पोत एमवी एम्प्रेस चेन्नई से किस देश के लिए रवाना हुआ है? तो ये श्रीलंका के लिए रवाना किया गया है। किस राज्य सरकार ने एल्डर लाइन सेवा शुरू की है? तो एल्डर लाइन सेवा की शुरुआत यूपी सरकार के द्वारा, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा स्टार्ट की गई है। एनएबीएच से मान्यता प्राप्त करने वाला भारत का पहला एम्स कौन सा बना है? तो इसका नाम है एम्स नागपुर। टाटा ग्रुप ने अभी फैसला किया तेरह हजार करोड़ की इलेक्ट्रिक व्हीकल बैटरी प्लांट स्थापित करने का, कहां पर? गुजरात राज्य में स्थापित किया जाएगा। खुद की इंटरनेट ब्रॉडबैंड सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो यह है केरल राज्य। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने हरियाणा के किस शहर में एक नई मेट्रो लाइन के निर्माण की मंजूरी दी है? तो कहां पर? यह गुरुग्राम हरियाणा में स्टार्ट किया गया है। दोस्तों कल के Current Affairs का यहां पर हम रिवीजन करेंगे 3 अगस्त का। तो आइए देखते हैं 3 अगस्त के Current Affairs को कौन-कौन याद करके आया है। हाल ही में तमिलनाडु के किन उत्पादों को जीआई टैग मिला है? तो तमिलनाडु के यहाँ पर जदेरी नाम कट्टी, कन्याकुमारी मेटी केला और चेदी बुट्टा साड़ी, तीनों को जीआई टैग दिया गया है। पांचवा विश्व कॉफी सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो इसका आयोजन बेंगलुरु में किया जाएगा। हेडर के जरिए सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो दोस्तों इनका नाम है क्रिस्टियानो रोनाल्डो। क्या नाम है? Cristiano Ronaldo. नेक्स्ट है, किस देश में 16 मेगावाट क्षमता वाली दुनिया की सबसे बड़ी पवन टरबाइन को एक्टिव किया गया है? तो दोस्तों चाइना की ये है। कहां पर? चीन में। यूनेस्को ने ग्रेट बैरियर रीफ को यूनेस्को के खतरे की सूची से हटा दिया, कहां पर है? तो प्यारे दोस्तों ये प्रशांत महासागर में है, पैसिफिक ओशन में स्थित है। भारत का पहला स्वदेशी रूप से डेवलप किया गया एमआरआई स्कैनर कहां पर लॉन्च किया गया है? तो ये जो एमआरआई स्कैनर है ये न्यू दिल्ली में लॉन्च किया गया है, हाईली एडवांस हाईली टेक्नोलॉजी के साथ। एडीआर की रिपोर्ट पेश की गई, किस राज्य में सबसे अधिक अरबपति विधायक है? तो सबसे ज्यादा अरबपति विधायक कर्नाटक राज्य में है। किस राज्य में भारत का पहला हाइड्रोजन ईंधन उद्योग स्थापित किया जाएगा? तो यहां पर हाइड्रोजन ईंधन उद्योग झारखंड राज्य में स्थापित किया जाएगा। हाल ही में जल पर्यटन और साहसिक खेल नीति 2023 को किस राज्य ने मंजूरी दी है? तो उत्तर प्रदेश सरकार ने इसको मंजूरी दी है। भारतीय मूल की लेखिका चेतना मारू कौन सा उपन्यास बुकर प्राइज 2023 के लॉन्ग लिस्ट में शामिल हुआ है? तो देखिए इनके उपन्यास का नाम है वेस्टर्न लेन। दोस्तों ल्यूसेंट जी के एमसीक्यू में फाइव इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, तो आइए देखते हैं। मोहिनीअट्टम नृत्य जो है ये किस राज्य में होता है? तो मोहिनी अट्टम जो है कहां पर होता है? केरल राज्य में। कहां पर होता है? केरल राज्य में। निम्न में से कौन सा उत्तर भारतीय नृत्य है? तो देखिए उत्तर भारतीय नृत्य की बात कर रहे हैं तो ये कथक है, जो कि यूपी में, यूपी का शास्त्रीय नृत्य है। कथकली नृत्य किस राज्य में है? तो कथकली तो आपको याद रखना केरल राज्य में, कथकली का संबंध केरल राज्य से है। इनमें से कौन सा भारतीय शास्त्रीय नृत्य है? तो Bharatanatyam, Kuchipudi, Kathak, all of the above. तो इसका सही उत्तर होगा all of the above. Bharatanatyam कहां पर होता है बताओ कमेंट बॉक्स पे, भरतनाट्यम कहां पर होता है? रविन्द्रनाथ टैगोर ने किस शास्त्रीय नृत्य को पुनर्जीवित करके उसे केरल के अतिरिक्त बंगाल में लोकप्रिय बनाया है? तो दोस्तों रविन्द्रनाथ जो है इन्होंने कथक, कथकली, मोहिनीअट्टम। तो देखिए अगर बात करें तो यहां पर किस केरल के अतिरिक्त कथक, कथकली को ये इन्होंने पॉपुलर किया है रविन्द्रनाथ ठाकुर जी ने, ठीक है, ओके। दोस्तों 4 अगस्त का एक फाइनल टेस्ट करेंगे हम, एक 4 अगस्त का टेस्ट होगा, तो आप सभी तैयार हो जाइए। हलीम या याकूब किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो ये हैं सिंगापुर के प्रेसिडेंट। नेक्स्ट है the Yoga Sutra for children, ये किसकी पुस्तक है? तो इसको किसने लिखा है? शांतनु गुप्ता ने लिखा है। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो डूरंड कप का संबंध फुटबॉल से है। आदि महोत्सव कहां पर मनाया गया? Where is Adi festival celebrated? तो आदि महोत्सव कहां पर मनाया गया? दिल्ली में। कहां पर? दिल्ली में। लेवेंडर फेस्टिवल कहां मनाया जाता है? तो लेवेंडर फेस्टिवल ये कहां मनाया जाता है? जम्मू और कश्मीर में। अगला प्रश्न ये रहा, फांगनोन कोन्याक किस राज्य की राज्यसभा सांसद हैं? तो ये नागालैंड की हैं। नेक्स्ट है, पेमा खांडू किस राज्य के चीफ मिनिस्टर हैं? तो ये अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं पेमा खांडू। नेक्स्ट है, लाडली बहना योजना किस राज्य से संबंधित है? तो ये मध्य प्रदेश राज्य से इसका संबंध है। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष यूएनएफपीए की स्थापना कब की गई है? 1969 में यह स्थापित हुआ है। सरहुल त्योहार किस राज्य से संबंधित है? तो इसका संबंध है झारखंड राज्य से। तो पांच मिनट में ये जो सेशन होता है ना, इसमें मैं 40 से 45 क्वेश्चन करा देता हूं, जो लास्ट में होता है जब Current Affairs पढ़ाने के बाद, तो आपका पूरा रिवीजन होता है, पूरा आप अनुभव करना। आज का सवाल है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने उन्मेष और उत्कर्ष उत्सव का उद्घाटन कहां पर किया? इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। आपको पहचानना ये इमेज किस व्यक्ति के और इनके बारे में आपको 4 से 5 लाइनें लिखने हैं। सबसे बेस्ट कमेंट मैं कल पिक करके लाऊंगा, बताऊंगा कि इन्होंने कमेंट किया है। दोस्तों आज की जो 10 मिनट्स की किंग सीरीज है, आज प्रमुख युद्ध अभ्यास को कवर करेंगे। ठीक 7 बजे क्लास आपकी स्टार्ट हो जाएगी, 7:05 आप रख लो, 20 मिनट बाद आपकी क्लास होगी। सात बज के पांच मिनट में आप सभी को लाइव आना Unacademy इंद्रधनुष चैनल पर। आपको टेलीग्राम पर इस क्लास की लिंक मिल जाएगी, उसे क्लिक करके आसानी से आप क्लास को ज्वाइन करना। लाइव क्लास होगी जैसा कि मैंने पढ़ाया, 10 मिनट में 40 क्वेश्चन हम यहाँ पर अटेम्प्ट करेंगे।
दोस्तों 6 अगस्त 2023 को सुबह 11 बजे आपका एसएससी का एक फ्री मॉक टेस्ट रखा है फॉर ऑल इंडिया एग्जामिनेशन। तो आप यहां पर एसएससी के मॉक टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करिएगा, आपको यहां पर रैंक पता चलेगी। जो टॉप 10 में आएगा उसको अमेजन गिफ्ट वाउचर मिलेगा, एसएससी बुक्स में मिलेगी, पूरे एक सेट मिलेगी। आज से मैं आपकी जो एप्लीकेशन में क्लास है वो भी स्टार्ट कर रहा हूं, तो आप एप्लीकेशन क्लास को भी ज्वाइन करिएगा। At the rate Raja Gupta current affairs Telegram channel आपको ज्वाइन करना, जहां पर आपको इसकी रेगुलरली फ्री पीडीएफ मिलेगी। रात को 8 बजे टेस्ट होगा। एक ट्रिपल नाइन का फाउंडेशन बैच है, आप इस फाउंडेशन बैच को जरूर ज्वाइन करिएगा, मैं आपको कहूंगा, ताकि आपकी तैयारी सर्व पूरी हो। ठीक है, एसएससी का, एमपीपीएससी का, किसी का भी आप तैयारी करना चाहते हैं तो आप जरूर ज्वाइन करिएगा। पूजा चौधरी thank you, आपने हमें ज्वाइन किया। राज भाई, शहीद मक-, मकसूदी, ओके, और रजत शर्मा, और यहाँ पर पूजा चौबे, नीतू निषाद और एमसीए, और यहाँ पर मालिक, ओके, अलग-अलग नाम आप लोगों के दिखते हैं, तो आप लोगों को भी बहुत thank you, आप सभी ने क्लास को ज्वाइन किया। सुबह उठ करके पढ़ने का मजा ही अलग होता है और एक अलग एनर्जी आती है, एक अलग ऊर्जा आती है। मैं आप लोगों का इंतजार करूंगा ठीक सात बज के पांच मिनट में नेक्स्ट क्लास पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश।